हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं RB Singh RB G tech channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानकारी लेंगे bearing failure के बारे में और जानेंगे किन किन कारणों से बेयरिंग प्रीमेच्योर फेल्योर हो जाते हैं और साथ ही डीपली जानकारी लेंगे इंटरफेरेंस के बारे में, यानी बेयरिंग के इंटरनल डायमीटर और शाफ्ट के आउटर डायमीटर में कितना अंतर रहता है और किसी कारणवश शाफ्ट के डायमीटर तथा बेयरिंग के इंटरनल डायमीटर में ज़्यादा अंतर हो जाए उसका बेयरिंग के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है। साथ ही जानेंगे बेयरिंग अगर हमारी हाउसिंग में लूज फिटिंग हो जाती है या टाइट फिट हो जाती है उसके बेयरिंग के ऊपर में क्या इफेक्ट आते हैं। प्रीमेच्योर bearing failure के रीजन जानने के लिए वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहें। चलिए दोस्तों, बिना देरी किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं bearing failure के कौन-कौन से मेन रीजन होते हैं। Bearing failure का सबसे मेन रीजन होता है वो होता है lubrication failure, यानी lack of lubrication, contaminated oil, proper grade ना होना। और bearing failure का दूसरा जो सबसे बड़ा कारण होता है वो होता है overheating, जो कि निम्न कारणों से हो सकता है: insufficient lubrication, overfilling of oil, less bearing clearance, less gear backlash, proper cooling arrangement ना होने के कारण तथा ब्रीदर चोकिंग के कारण भी overheating हो सकती है। और इसके अलावा ओवरलोडिंग यानी एक्सेसिव लोड Gearbox पे आता है और इसकी बेयरिंग पे आता है, तब भी ये बेयरिंग प्रीमेच्योर फेल्योर हो जाते हैं। यानी अगर बेयरिंग का सिलेक्शन या Gearbox का सिलेक्शन जो है वो प्रॉपर नहीं होता है, उस कंडीशन में भी Bearings प्रीमेच्योर failure हो सकते हैं। इसके साथ ही क्रोजन यानी रस्टिंग के कारण भी bearing failure होते हैं। अगर हमारा Gearbox लॉन्ग टर्म तक स्टोर किया जाता है या ओपन एरिया में चल रहा है, जिसके कारण इसके अंदर में वाटर कंटेंट पहुंच जाते हैं, कंडेंसेशन तथा वेपराइजेशन के फलस्वरूप इनकी बेयरिंगों तक वाटर कंटेंट पहुंच जाता है, जिसके कारण इसमें रस्टिंग हो जाती है। और Gearbox का मिस अलाइनमेंट भी bearing failure का एक कारण होता है। और अगर हमारी बेयरिंग हाउसिंग में लूज़ है तब भी bearing failure होता है। और अगर टाइट फिट है यानी हमारी बेयरिंग जो है शाफ्ट के ऊपर में ज़्यादा टाइट फिट है, उसके कारण बेयरिंग का clearance कम हो जाता है और पर्याप्त ऑयल जो है बेयरिंग के अंदर नहीं पहुंच पाता है। यानी रोलिंग एलिमेंट और आउटर रेस इनर रेस के बीच में जो ऑयल की लेयर बनती है वो पर्याप्त नहीं बन पाने के कारण bearing प्रीमेच्योर failure हो जाते हैं। तो चलते हैं साइड पे और देखते हैं टाइट फिट बेयरिंग का clearance किस तरीके से बढ़ाते हैं, यानी इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों, हम साइड पे पहुंच चुके हैं। यहाँ पे समस्या ये थी कि ये बेयरिंग बार-बार प्रीमेच्योर फेल्योर हो रहा था, जो कि Gearbox की इनपुट पिनियन पे लगा हुआ है।
और Gearbox को डिसमेंटल करने के बाद पाया गया है कि इसमें बेयरिंग का clearance जो है वो लेस हो जाता था, इस कारण ये बेयरिंग जो है प्रीमेच्योर फेलुअर हो रहा था। इसको फाइंड करने के लिए हमने क्या किया है, Gearbox डिसमेंटल करने के बाद जो इसकी बेयरिंग निकली हुई है, यानी पुरानी ही बेयरिंग को शाफ्ट के ऊपर में इंसर्ट किया है, वो भी हैमर की मदद से, यानी हमने गर्म करके बेयरिंग न डाल करके हैमर से ही डाला गया है। तो पाया गया है कि जो हमारी बेयरिंग है शाफ्ट के ऊपर में ज़्यादा टाइट फिट हो रही है, जिसके कारण बेयरिंग का clearance जो है कम हो जाता है, जबकि हमारी हाउसिंग में जो बेयरिंग का फिटमेंट है वो बिल्कुल ठीक है। यानी इसमें जो प्रॉब्लम है वो इंटरफ्रेंस की है। इंटरफ्रेंस को डिटेल में जानने के लिए सबसे पहले जान लेते हैं कितने तरीके का फिटमेंट होता है। एक होता है clearance fit, जैसे कि हम डिस्टेंस पीस वगैरह जो डालते हैं शाफ्ट के ऊपर में वो होते हैं clearance fit. Interference fit जो होता है वो होता है प्रेस फिट। माना हमारा बेयरिंग है बासठ बीस का, यानी बेयरिंग का इंटरनल डायमीटर है वो हंड्रेड एम एम है, और जो इस पे जिस शाफ्ट पे लगेगा उसका डायमीटर होगा hundred point zero two M M, यानी शाफ्ट की ओडी और बेयरिंग की आईडी में जो अंतर है वो है zero point zero two M M, यानी ट्वेंटी माइक्रॉन्स जो है इस शाफ्ट का इंटरफेरेंस हो जाएगा। और इसके अलावा जो तीसरा फिटमेंट होता है वो होता है transition fit. Clearance fit तथा interference fit के बीच में जो आता है वो होता है transition fit, और transition fit को ही स्लिप फिट या पुश फिट भी बोलते हैं। इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। जो हमारा पिस्टन पिन होता है, जो पिस्टन के होल यानी बॉस में फिट होता है, वो होता है transition fit ही, यानी पुश फिट ही होता है। interference fit में अगर हमारा इंटरफेरेंस बहुत ही ज़्यादा होता है, यानी शाफ्ट का डायमीटर और बेयरिंग के आईडी में ज़्यादा अंतर होता है, तो बेयरिंग हमारी clearance कम होने के कारण शाफ्ट के ऊपर में जाम हो जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें इंटरफेरेंस का ही इशू है। सामान्यतः 100 से 200 एम एम की जो शाफ्ट होती है उसके ऊपर जो बेयरिंग फिट किए जाते हैं, तो शाफ्ट और बेयरिंग के डायमीटर में जो इंटरफेरेंस होता है वो 10 माइक्रोन से 30 माइक्रोन के मध्य में रहता है। इंटरफेरेंस वाले जो हम गियर या Bearings या कपलिंग फिटमेंट करते हैं उनको हम तीन मेथड से फिट करते हैं, जिसमें सबसे पहला फिटमेंट है यानी मेथड जो है वो है ड्राई फिट। इसमें हम हैमर की मदद से बेयरिंग या गियर को फिट करते हैं। और इसका जो दूसरा मेथड होता है उसको force fit कहते हैं। इस मेथड में हम बेयरिंग, गियर या कपलिंग का जो फिटमेंट करते हैं वो हाइड्रोलिक जैक यानी प्रेस मशीन की मदद से करते हैं। इंटरफेरेंस का लास्ट मेथड जो होता है वो shrinkage fit होता है। इसमें हम क्या करते हैं, बेयरिंग को ऑयल में गर्म कर लेते हैं और गर्म करके इसका इंटरनल डायमीटर बढ़ा लेते हैं और शाफ्ट में फिट कर लेते हैं। अगर हमारे पास बेयरिंग गर्म करने का अरेंजमेंट नहीं है तो हम शाफ्ट को लिक्विड नाइट्रोजन में डाल करके श्रिंक कर लेते हैं, उसके बाद बेयरिंग में इंसर्ट कर देते हैं। आई होप interference फिटमेंट का तरीका आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं टाइट फिट बेयरिंग को किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, यानी टाइट फिट बेयरिंग का clearance किस तरीके से हम बढ़ाते हैं उसको देखते हैं।
जैसा कि दोस्तों हम लोगों ने देखा था कि हमारी जो इनपुट शाफ्ट है उसके ऊपर जो बेरिंग लगी है वो ज़्यादा ही टाइट फिट है, यानी इंटरफेरेंस बहुत ही ज़्यादा है, जिसके कारण बेरिंग का clearance कम हो जाता होगा और बेरिंग प्रीमेच्योर फेलियर हो जाता होगा। अब हम इसके इंटरफेरेंस को कम कर लेते हैं। इंटरफेरेंस कम करने के लिए हम इस शाफ्ट को लेथ मशीन में बांध दिया है और इमरी टेप की मदद से हम इसकी शाफ्ट के ऊपर में पॉलिश कर रहे हैं। पॉलिशिंग करने के बाद जो हम इसका इंटरफेरेंस रखने वाले हैं वो रखने वाले हैं 0.01 से 0.03, यानी 10 माइक्रोन से 30 माइक्रोन के मध्य में, और बीच-बीच में इसका मेजरमेंट करते रहेंगे, यानी शाफ्ट का आउटर डायमीटर नापते रहेंगे। जैसे ही हमारा इंटरफेरेंस जो है टॉलरेंस लिमिट के अंदर आ जाएगा तो इस शाफ्ट में पड़ी हुई पुरानी बेरिंग को drive fit की मदद से इसकी सीट पर पहुंचा देंगे, यानी हैमर की मदद से इसकी सीट तक पहुंचा देंगे और कंफर्म हो जाएगा कि बेरिंग हमारी शाफ्ट के ऊपर ज़्यादा टाइट नहीं है। उसके बाद जब हम नई बेरिंग डालेंगे उसको हम ऑयल में गर्म करके ही डालेंगे। तो दोस्तों पॉलिशिंग करने के बाद में हमने जो दोनों नई बेरिंग शाफ्ट में इंसर्ट किया है वो किया है सिंकेज फिटमेंट के द्वारा, यानी हमने दोनों ही बेरिंगों को ऑयल में गर्म करके इंसर्ट किया है। और गर्म करने के लिए जो हमने ऑयल यूज किया है वो सेम गियर ऑयल है 320 ग्रेड का, और इसका जो टेम्परेचर रखा है वो 120 डिग्री रखा है, और जो इसको टाइम दिया है वो दिया है लगभग आधा घंटे। इसके बाद हमारी Bearings इजी इंसर्ट हो गई हैं शाफ्ट में। अब हम इसकी इनपुट पिनियन शाफ्ट यानी सन गियर की शाफ्ट को हाउसिंग में इंसर्ट कर देंगे और इंसर्ट करने के बाद इसकी ऑयल सील वाली कवर प्लेट को लगा देंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी हमारा input pinion shaft easy smoothly move कर रहा है। ऑयल सील की एंड कवर प्लेट में हम जो यूज करेंगे एनाबॉन्ड ट्रिपल सिक्स यूज करेंगे गैस कटिंग के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पे विराम देते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको एक परसेंट भी लाभप्रद लगा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching. जय हिंद।